तो जैन बच्चों लेकर आचको मैं आप लोगों के लिए class 9 से physics से आपके पास pressure in fluids and atmospheric pressure की हम बात कर रहे थे तो last video मैंने आप लोगों के chapter के जो series में चलते आ रहे हो last video में atmospheric pressure के बारे में बताया है और इसके अच्छे अच्छे इतने application देखने को मिल सकते हैं तो atmospheric pressure करने के बाद अब बात आती है कि last video मैंने आप लोगों के यह भी बताया था कि different units में कि जो atmospheric pressure होता है basically उसको measure करने के लिए अलग-अलग units होते हैं तो measure अलग-अलग units में से एक unit निकल कर आया था mm of hg जिसको हमने centimeter of hg बोला था या फिर उसको हमने meter of hg के नाम से भी बताया था आपको तो अब बात आती है यहां पर यह कि अब यह सारी जो units होते थे उसमें mm cm hg हना यह से क्यों ही use करते थे तो उन चीजों को बताने का time आ गया है अब का topic आपके पास measurement of atmospheric pressure हम atmospheric pressure को क्या करेंगे major करेंगे क्या करेंगे हैं उसको measure करेंगे तो अब बात आती कैसे measure करेंगे तो उसके लिए हमें use जो जरूरत पढ़ेगे उससे हम कहते हैं barometer तो barometer जो देखने को मिलेगा आपके पास धन दिजेगा barometer से हम atmospheric pressure को क्या करते है measure करते है लेकिन यह आपके पास 3 तरह के होते है जो पहला है उसको हम कहते है simple simple barometer कहते है simple barometer कहते है दूसरा आपके पास 14th barometer 14 का barometer उसके बाद एक और होता है जिसको हम कहते है simply आपके पास android android नहीं बोड़ रहा है जिसको मैं लिखके दिखाता हूँ android तो यह होगे आपके पास android barometer लेकिन मैं android barometer की बात ही नहीं कर रहा हूँ मैं a and d के जगा e कर रहा हूँ android barometer की बात कर रहा हूँ समझ माते यतनी बाद ठीक है तो basically barometer आपके पास 3 तरह के देखने को मिलेंगे पहला simple barometer एक 14 barometer और एक android barometer android barometer समझ माते यतनी बाद तो इसके बारे में और इसके बारे में हम आगे बात करेंगे फिलाल जो हमारे पास इस वीडियो का जो टॉपिक है वो आपके पास simple barometer जो कि कहीं ना कहीं खुद में एक अलगी level का importance रखता है तो चलिए शुरू करते हैं अपना simple barometer तो यह चीज आपको समझाई दिया कि कौन-कौन से barometer होता है फिलाल हम बात करेंगे simple barometer का तो सबसे पहले हम simple barometer का construction देखते हैं barometer का एक construction देखते हैं इसमें सबसे पहले आपको तीन चीजों के जुरुत पड़ेगी एक जुरुत पड़ेगी टब की जिसमें हम generally आपने देखा होगा कि बड़ा सा यू समझे लिए container है और कुछ नहीं है टब का मतलब क्या है container है दूसरा आपके पास test tube का आपके देख लिएगा test tube का shape रहता है जो glass का बना हुआ रहेगा एक तो वो चाहिए और यह लगबग कितने का होना सी यह लगबग यहाँ पर हम one meter की बात करेंगे बोले तो hundred centimeter तक का रखेंगे हम इसको ठेक है चलिए दूसरे की अगर मैं बात करता हूँ तो वो आपको जुरुत पड़ेगी और वो रहेगा आपके पास mercury है ना जो कि liquid के form में होता है liquid के form में होता है आपके पास mercury ही एक single metal है जो लिकवीड के form में exist करता है तरवाच और कोई सा ऐसा metal नहीं है जो liquid के form में exist करता हो नीचर में फिलाहल अभी तक कि जो भी हमारे पास discoveries हों उसके according उसके बाद non metal में से bromine है जो सिरफ liquid के form में exist करता है तो यह चीज़े तैस्ट आपकी पस है या अपने ठुब बना दिया इसको कोम क्या कई एटेंगे अ जपरे इस तरी के साफर ठुब भावा रख बना हुआ लगभग वन मेतर यह इविग बना हुआ यह आपके पको क्या फैके वन मिटर का लिए कि ाट्यूप मैं ऐख आने लग़या है तो इतनी यतनी चोटे से देखें गहें थीक है हमें यहां पर ज़रूद पड़ेगे वं मेटर की सुखर मानों कि हमने यहां मर्करे लिए तो वन मेटर की ज़रूद पड़ रही है वरना कितनी ज़ेपी जाड़ हें 100 पार जाता है हन्डट पार जाता है उस्में क्या connectors को 10 मिटर के आसपस चाहिए होता है सजिम्न में आरहा है बात thousand cm चाहिए होंगे फिर तो महापे तो thousand enforcement से अच्छा है 100ege कर से हैं मतलब 10 ज्यादा 10 मिटर ना यूज करके हम one में काम चलाएंगे तो उतिना लंबा नहीं उच्स कर सकते है मैं आपको क्या करना इसको कर देना किस से mercury से इसको आपको खिल कर देना आपको mercury से तो सारी चीज्य इसको इसमें बताई जाहिए चाहिए टांशन मतले ये आपके वार्य मर्करी ते इसको सिंबॉलिक रिपर्जेंटिशन क्या देते हैं मर्करी को ठीक है अब नेक्स्ट आपके पास जो टेस्ट ट्यूब लेना जिसको हम यहां पर नाम से जानते हैं एक चीज और पता देता हूं इसको सिपंघ मैंच रिटालीनिहे इसको में इसको सिफिंगे मैं नंud i.e. मैं पस ट्रियू आपके तो डबल आरी कहां इसको सिखिरें दिशाय तॉरिय को शुचल्ट गुल नह algorithm लिया तो दल भात थी अन्सuks्त नामी दे दिया थौन और यह लगबा। 1 मेंटर है तो अधिन questo होता है , आप जबना दिए गलास बना दिया गलास नहीं हो समझे गांज चीज़ों को ऐसे रहेगा एसे रहेंगे और आप लोग этой suivर देखा alcanz यह आपने टेस्ट्यूब ऐसे देखा होगा अब इसी टेस्ट्यूब को समझना क्या है यह वन मीटर का है बोले तो हंड़र सेंटीमीटर का है और इसको आप उल्टा करके समझेगा उल्टा करके रखेंगे लेकिन ध्यान रखेगा यह जो टेस्ट्यूब है आपके पास यह अंदर भी mercury field है अब बोलेंगे कितना field है तो हम बोलेंगे पूरा पूरा up to the brim up to brim up to brim का मतलब बिल्कुल टॉप तक यहां तक पूरा पूरा field है किससे mercury से किससे mercury से समझ मां आगे इतनी बार ठेक है यह कि आपके आपके ratio to play перemy तो इतना guy टेक्ड की अधाया इतना वह जाएगा एक मीटर से अचल को इतना चेक तो सको इतना बाड़ा you whayَ ठीक है और इसको क्या करना है यह फिल्ड है पूरा पूरा अब आपको क्या करना है पताया इसके उपर अपने जो थम है उससे इसको बंद करना ऐसे करके बंद करना ठीक है बंद करना इसको जैसे मैंने इसको बंद किया और ऐसे पकड़ कर जैसे यह आपके मान लीजिए वन मिटर का टेस्ट ट्यूब है इसके अंदर हमने क्या करें मर्करी से फिल्ड कर रखा ऐसे मैंने बंद कर थे कंगे और आपको ओसे करके परफेंगे नहीं पूरा का क्या करने इसा का नोसकरハハ्ट योटिंगत करने तरफा करेंsz दूग माम क्या को two, और पॉर्ण। फवरा हप्त चुर्ण० थेünd जिए रिसे लेंगे 100 सैंटियमीटर का बोलें तो one मीटर का इसके अंदर मरकरी पूरा का पूरा अप्टो दबरिम टॉप तक अंगोठे से इसको बंद करना है ताकि बाहर ना निकल जाए और इसको ऐसे करके इसमें पलट देना है और पलटते अंगोठा को क्या करना हटा देना है कहां पर लेकविड का अंदर जाने के बाद समझ मा आगे तिनी बात ओके अब देखेंगे में यहां पर अब्जेविशन की क्या होने वाला इसके बाद होता क्या है जी हां यह एक्ट्वल में टेस्ट्यूब है कितने हंड़ सेंटिमेटर का होता क्या है थोड़ा सा उपर से यहां से लेकर मान लिजी यहां तक ब्लैक वाले पॉर्शन तक आपके पास मर्करी निची आ जाता है उसके बाद निची आता है कमाल वाली बात यहां पर यह देखेगा यह जो आपके पास मर्करी का लेवल है वह यहां तक रह जाता है मर्करी में लेकिन इतना खाली हो जाता है लेकिन इतने तक भरा हुआ रह जाता है मर्करी अब समझ में बात तो कुछ स्वासeg और यहां तक मैं टीक करके रख दिया एक और इसको मैं 1961-02 आतर से मिला देते हूं तो इसको जैसे में। तो यहां तक पहले तो पूरा भरा हुआ था लेकिन अब जो है इसके में मरकरी यहीं तक फिल्ड है यहां तक फिल्ड है यहां एक्सपरिमेंट कर रहे हैं यह सारे हमें यहां में अत्मोस्फारिक पेडश da सैनलग सैवंटी मेटे मिल डाशने तक फिल्ड है तो आपको समझ में आ रहा होगा इस next to the coun Budget with the electronic पले याशी चॉड़ा सा जो इसके आंदर गया कि ंदर गया उसके बाद आपके पास इसके अंदर के आपके पास मर करी है तो घबराना नहीं है यह जब भी स्टार्टिंग से कहते है वारे इसके अंदर के आपके पास मर करी है ठेके ना थोड़ा सा निचे चला गया लेकिन देखें sudden down गया sudden down गया, उसके बाद रुक गया, अब रुकने का क्या reason था उससी की बात करते है रुकने करते हैं, अगर यहां से कुछ भी pressure नहीं लगता, अगर यहां से कुछ भी pressure नहीं लगता, किस पर इस मरकरे के उपर, तो यह सारे के साällen के यहां से खाली होकि इस फे गिर जाता सारे के सारे खाली होकर गिर जाता मंने यहां पे mercury क्यों चूज किया है, उसके बारे में भी हम भी बात करेंगे इस तो यहां पे ऐसे आजाता और अकर यहां पे प्रैसर नहीं 그래ndy जाता अ इहां अगर यह नहीं होता यहां पर सारे से सारे लिक्विड क्या हो जाता है इसमें जाके खाली हो जाते हैं सारे के सारे ही खाली हो जाते हैं सारे के सारे क्या हो जाते हैं खाली हो जाते हैं अगर सारे खाली हो जाते हैं लेकिन हो क्या रहा है यहां से atmospheric pressure लग रहा है, यहां से atmospheric pressure लग रहा है, इस वाले mercury fluid पे, mercury liquid पे, समझ माती नहीं इतने बाद, तो इसके उपर लग रहा है, जिसकी वज़ा से, अब कितना लग रहा है, तो यह इतना pressure लगा रहा है, जितने से, यह जो mercury का column है, वो 76 cm में बार बार अटक जा रहा था, 76 cm में रुख जा रहा था, समझ माती नहीं बाद, 76 cm में रुख जा रहा था, फिर चाहें आप इस वाले torricelli को टेढ़ा कर दे, मेढ़ा कर दे, कुछ भी कर दे, वो उतना ही रहाएगा, for example, अगर हमने इसको टेढ़ा कर दिया, इस तरह से कर दिया, मान लीजे, यह वाला test tube क मैंने कुछ ऐसा कर दिया, इस तरह से कर दिया, तब भी यह height को कितने को observe करके रख रहा था, कुछ इस तरीके से, यह अभी इसके 76 cm को ही maintain करके रखा, तो आप कैसे भी कर दे, समझ मारीन बात मैं कहने कोशिज क्या कर रहा हूं, तो आपको चीजों का समझ नहीं कि simple barometer में ह हो क्या रहा है, चाया आप सिधा रखें, टेड़ा रखें, कैसे भी रखें, यह 76 cm height को अचीव कर रहा था, कौन? मरकरी का column, हर बार, अचा 76 cm का कितना मतलब हो गया, 760 mm, तो 760 mm of Hg, तो जो one atmospheric pressure हो गया, वो 76 cm of Hg हो गया, या फिर 760 mm of Hg हो गया, या फिर 0.6 meter of Hg हो गया, तो बताए किसी तरह की कोई problem, simple सी बात है, normal सी बात है, कोई tension लेने वाली ही बात नहीं है, है ना, तो यह कहानी है, आपके पास, सिर्फ और सिरफ इतना ही कहानी है, आपके पास simple barometer के बारे में, लेकिन यह तो experiment और observation simply, तो यहां से हमें पता चलता है कि जो atmosphere pressure लगा रहा है, बिसकली जो air pressure लगा रहा है, जिसे में atmospheric pressure कह रहे है, वो कितना है, 76 cm of Hg, बताए यहां तक किसी तरह की कोई problem, नहीं ना, सब कुछ समझ में आ गया, ठीक है, चलिए, अब यहां पे हम question आता है कि, why do we, यहां पे हम question लिख देते हैं, why do we use, या फिर, why does Torricelli, why did लिख देते है why did, why did Torricelli use, क्या भई, mercury, mercury, भईया, water को क्यों use नहीं किया, mercury को ही क्यों use किया, है ना, क्यों use किया, वो जानना चाहते हैं, तो आईए हम आपको सिद्धी सी बात बताते हैं, यह आपके पास था transparent, कौन, कौन, आपका यह जो test tube था, glass वाला, वो transparent था, यह जो चीज रहता है mercury, वो रहता है, आपके पास opaque, अब opaque का मतलब क्या है, जो आर पर ना देखने दे, उसको कहते हैं, opaque, ठीक है ना, आर पर, जिसको अपार दर सी कहते हैं, हिंदी में generally, तो इसके अंदर जो liquid field है, तो यहां से, यतना तक liquid field है, इधर से उधर देखने कोशित करूंगा, मैं नह हमने 76 cm मिजर किया है, हमें easily पता चल जाएगा, अगर water रहता तो इधर भी इधर भी यह लगता, सेम से मैं पता नहीं चलता, problem आती थोड़ी से, पहला region तो यह है, दूसरा region, यह जो mercury है, वो उसकी high density होती है, high density, कोई सा भी liquid ले लिजे, कोई सा भी liquid ले लिजे, mercury की आपकी density जो देखने को मिलेगी, वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, और आपको मैंने पहले बता रखा, 13600 kg per meter cube, या फिर जब ग्राम संटिमेटर में निकालते हैं, 13.6 gram per centimeter cube, यह निकल कर आती थी आपके पास, बताएगे किसी तरह की कोई problem, यहां तक किसी तरह की कोई problem, न नहीं ना, तो simple है, बिल्कुल simple, बिल्कुल ही simple है आपके पास, समझ में आते हैं ना बात, ठेक है ना, चलिए, तो यह तो density की बात कर दिया, हमने की mercury की density सबसे ज़्यादा होती, water की किदी होती है, 1000 kg per meter, यह आपके पास mercury का, और यहां पर कर देता है, water का, तो water का होता था, 1000 kg per meter cube, या फिर 1 gram per centimeter cube, अब देख लीजिए, यह सिर्फ 1 gram per centimeter cube और यह 13.6, मतलब 13.6 times यह dancer है, कौन, आपके पास mercury, आप चीजों को समझना है, जो 13 गुना, 13.6, मतलब 14, 14 times भाई साब, आपके पास यह ज्यादा dancer है, समझ में आरे हैं, और आपको एक चीज पता है, कि जिसक उतना ही pressure ज्यादा लगाएगा, वो उतना ही ज्यादा pressure लगाएगा, because we know that pressure is equal to h rho g, pressure directly depends on rho, rho is what, density of the liquid, समझ में आती ही ना बात, तो कहीं ना कहीं density ज्यादा था, जिसकी वजह से हमने water नहीं, क्या यूज किया, liquid के तोर पे हमने mercury को यूज किया, क्या इतनी बात समझ में आ यूज किया, high density होने की वज़ा से, ये mercury के column कमी length में काम चल गया, लेकिन अगर हमने इसके जगा पे water यूज किया होता, क्योंकि उसकी density कम होती है, तो इसकी height, क्योंकि density कम है, बहुत ज्यादा amount में liquid लेना पड़ता, तो बहुत ज्यादा height जाता, ये जो 76 cm column है, उसके 10.3 meter का लेना पड़ता, 10.3 meter का Torricelli tube लेना पड़ता मुझे, कितना लेना पड़ता, 10.3 meter के आसपास का, अब तो आप लोग खोदी बताइए, आप 1 meter का glass का tube easily prefer यहाँ पर करेंगे, या फिर 10.3 meter का, नहीं न, तो यह वोला best है अपने पास, इतनी बात समझ मा आ गई, यहाँ पर एक vacuum देख रहा होगा, आपके पास, यहाँ भी जो खाली जगह देख रहा है ना इसको, इसको कहते हैं, Torricelli vacuum, क्या कहते हैं इसको, Torricelli vacuum, क्योंकि Torricelli ने दिया, Torricelli tube में था, इसलिए Torricelli vacuum का नाम दे दिया इसको, कि इतनी बात समझ मा आ गए, आप लोग को, done है ठेक है, चलिए, तो देखे, अभी मैंने यहाँ पर अगर देखा, ज़्यादा कुछ लिखा नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो भी चीज़े लिख दिया है ना, वो जिंदगी है, वो आपके पस जिंदगी है, बहुत ज़्यादा important है, आपके पास, है ना, opaque, opaque, यह होता है करते हैं, next हमारे पास, simple barometer के क्या-क्या advantages है, और साथ हम discuss करने के क्या-क्या disadvantages है, तो सबसे पहले, अगर मैं एक नंबर की बात करता हूँ, तो वो चीज़ मैंने आपको बताई दिया, कि क्यों use करते है mercury को, mercury is a signing and, यह तो question यह आपके पस advantages of using mercury, वो तो मैंने आपको पहले ब आपके पास, अच्छा, और भी ज्यादा खास बात, इसको कि why did tory cell use mercury, है ना, उसका एक और यह reason है कि, इसका जो freezing point है, mercury का, वो minus 30 degree Celsius है, minus 30 degree Celsius है, minus 30 degree Celsius है, किसका mercury का, और लेकिन water का कितना 100 है, sorry, 0 degree Celsius है, वो boiling point है, 0 degree Celsius है, अच्छा, यह तो freezing point की बात कर ली हमने, कि यह जल्द से freeze नहीं होगा, अगर कहीं है, ऐसे area में हम गए, और जहाँ पर हम atmospheric pressure measure करना चाहते है, measure करना चाहते है, जो कि 100 cm का, क्या क्या हो मैं, minus 30 degree Celsius का, थोड़ा सा उपर, मतलब 0 degree Celsius काम देखे, हम generally जहाँ पर जाते है, जहाँ पर temperature fall किया हुए, बहुत कम हुआ है, अगर 0 degree Celsius है, तो हुआ का atmospheric pressure बता देंगे, बहुत अची बात है, दुसरी बात, vaporization की बात करते है, water 100 degree Celsius बहुत बनाने शुरू करते हैं, vapors हो जाते हैं, हमारा बया, liquid है, इतने आसान से vapor है, vapors नहीं बनाते हैं, बहुत जादा है, temperature की requirement होती है, समझ में आ गई बात, room temperature बहुत है, यह रहता ह है, कोई tension की बात है ही नहीं है, next आपके पास कह सकते हैं कि mercury does not evaporate, भी बता दिया, आपके बात है, अच्छा यह अच्छी बात है, कि जो mercury है, वो unreactive है, यह अगर आपने कभी reactivity series देखे होगी, metal की तो निच्छी आता है, copper की निच्छी आता है, आपके पास mercury फिर आता है, आ समझ में आती है नहीं इतनी बात, और यह नेचर में आपके पास pure form में easily, इसलिए pure form में easily यह मिल जाते हैं, लेकिन water क्या रहता है, कहीं से भी water लेए और आपको impure ही मिलेगा, उसके purification के अलगी process यूज़ करने पड़ेंगा, तब जाकर हम यहां पर यूज़ कर सकते हैं, स समझ में आगे बात, ठेक है न, डन है, तो यह तो advantages होगे कि mercury यूज़ करने के क्या-क्या फायदे हैं instead of water, next आपके पास of course disadvantages की भी बात करेंगे, कुछ defects की बात करेंगे, इस simple barometer की, तो सबसे पहला defect जो आपको देखने को मिलेगा हो यह है कि, यहां पर हमने जो glass यूज़ क समझ में आ जाती ही बात तो break हो सकते है, यह पहला disadvantage जीज़े, defect है, दुसरा आपके पास, यहां पर जो हमने mercury रखे हैं, यहां पर यह वाले tub की में जो हमने mercury रखे हुए हैं, वो क्या आपके पास completely open है, अच्छा, अगर कहीं पर open है, तो उपर से impurities आके, उसमें mix हो जाएं नेक्स्ट आपके पास, अच्छा, अब यह पूरे ही system को एक जगा से दुसरी जगा लेकर carry करना, for table जो है, वो नहीं है, यह reason आप दे सकते हैं, उसके बाद आपको एक चीज़ पता होना चाहिए, कि atmospheric pressure हमेसा सेम नहीं रहते हैं, जैसे मेरा यह room का atmospheric pressure हो काफी कम होगा, ले हूँ, वैसे मुझे mercury की height के column में भी changes देखने को मिलेंगे, जब यह सा हो जाएगा, तो फिर आपको perfect reading कहां से मिलेगी, नहीं मिलेगी आपको, और जब perfect reading नहीं मिलेगी, तो हो गया नहीं इसके disadvantages, खतम बात, और यह कहानी आपके पास simple barometer के advantages, disadvantages, working construction, सब कुछ हमने आपको यहाँ पर समझा दिया है, तो उम्मीद करतों आप लोगों को समझ में आया होगा, अच्छी तरह से, तो फटा-फट वीडियो को like कर दिजिए, साथ है अगर आप इस channel पर एक नए student है, चानल को subscribe करके, बाइल आकन को जरूर press कर लिजेगा, और साथ ही share करके अपना support जरू तो दिखाएगा चलिए, इसकी construction कर लिए, बहुत अच्छी तरह किसे note down कर लिजे, मिलते हैं, अगली वीडियो में practice करते रहेगा, जाही